Hello everyone, welcome to BriFuture. मेरा नाम प्रिंस चौबे है। आज हमने यहाँ बात करेंगे CBSE बोर्ड के जो एग्जामिनेशन के बारे में, जो टर्म फर्स्ट का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके बारे में यहाँ बात करेंगे। जैसा कि पता है कि CBSE बोर्ड की जो date sheet है वो आ चुकी है टर्म फर्स्ट एग्ज़ाम के लिए, Class 10th और ट्वेल्थ के लिए। और आपको ये बात पता है कि इस बार CBSE जो है दो बोर्ड पेपर लेगा, यानी हर बार क्या हो रहा था कि बोर्ड एक एक साल में एक हो रहा था टेंथ और ट्वेल्थ के लिए, बट इस बार क्या है कि दो बोर्ड होगा Class 10th और ट्वेल्थ के लिए। तो आइए हम लोग इस बारे में बात करते हैं, देखते हैं किस तरह सारी चीज़ें होने वाली हैं। उससे पहले जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि प्रॉपर जो अपडेट है वीडियो का वो आप तक टाइम टू टाइम पहुंचता रहे। और CBSE जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराएगा टर्म फर्स्ट के लिए, वो कंडक्ट कब कराएगा? वो कराएगा नवंबर से दिसंबर के बीच में। CBSE जो टर्म फर्स्ट का जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराएगा वो नवंबर से दिसंबर के बीच में कराएगा और ये ऑफलाइन मोड में होगा फॉर Class 10th and 12th। उसके अलावा जिन बच्चों को अगर date sheet चेक करना है कि date sheet कहाँ पर आई है, वो साइट जाके cbse.gov.in पर चेक कर सकते हैं। और जैसा मैंने पहले बता दिया, इस बार जो है दो आपका बोर्ड एग्ज़ाम होगा, एक नवंबर दिसंबर के बीच में होगा और एक फरवरी से मार्च के बीच में होगा, यानी 2022 के अंदर फरवरी से मार्च के बीच में भी क्या होगा बोर्ड एग्ज़ाम आपका। और उसके अलावा जो पेपर, जो टर्म फर्स्ट का जो एग्ज़ाम होगा वो कैसा होगा, वो ऑब्जेक्टिव टाइप होगा और जो टाइम मिलेगा कितना मिलेगा, 90 मिनट्स आपको दिया जाएगा। साथ ही साथ जो एग्ज़ाम का जो पेपर होगा वो तकरीबन साढ़े ग्यारह बजे से होगा, क्योंकि क्वेश्चन कैसे होंगे, क्वेश्चन सारे ऑब्जेक्टिव होंगे, यानी एमसीक्यू फॉर्मेट में आएंगे। ठीक है। दूसरी बात, जो टर्म फर्स्ट जो एग्ज़ाम होगा उसमें जो भी मार्क्स मिलेगा वो सिर्फ एक मार्क्स आपको बता दिया जाएगा कि मार्क्स मार्क्स कितना मिला है। बाकी उसमें ऐसा कुछ भी नहीं किया जाएगा कि आप पास हैं, फेल हैं या आपको कंपार्टमेंट में रखा गया है, ऐसा कोई भी वहाँ पे आपको चीज़ें बताने को नहीं मिलेगी। सिर्फ आपके लिए जो मार्क्स है वो बताया जाएगा। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। दूसरी बात यहाँ पे कि जो मार्क्स टोटल जो फाइनल जो रिजल्ट होगा वो कब डिक्लेयर्ड होगा, वो डिक्लेयर्ड होगा सेकंड टर्म के बाद। जो फाइनल जो रिजल्ट डिक्लेयर्ड होगा वो सेकंड टर्म के बाद डिक्लेयर्ड होगा आपके लिए, आपके एग्जाम का। वेबसाइट, यानी जो भी स्टूडेंट एग्जामिनेशन के लिए अपीयर हो रहे हैं वो चाहे तो सारी जानकारी बोर्ड के बारे में ले सकते हैं। कहाँ से? C B S E academic dot N I C dot in से, C B S E academic dot N I C dot in से यहाँ सारी सारी जो जानकारी है वो आपको अवेलेबल हो जाएगी वहाँ पे। ठीक है, अगर हम बात करते हैं कि किस तरह का जो टाइम टेबल बना है, थोड़ा उसको एक बार देख लेते हैं। वहाँ पे जो टाइम टेबल बना है वो जैसे Class 12th की मैं बात करता हूँ, और जो ह्यूमैनिटीज़ स्ट्रीम वाले हैं उनके लिए क्या बना हुआ है कि डे दिसंबर फर्स्ट में क्या होगा, सोशोलॉजी होगा।
दिसंबर थर्ड को क्या होगा, इंग्लिश स्कोर होगा, सेवन को फिजिकल एजुकेशन होगा, नाइन को ज्योग्राफी होगा, इलेवन को साइकोलॉजी होगा, फिफ्टीन को इकोनॉमिक्स रहेगा और सेवनटीन को पॉलिटिकल साइंस रहेगा, ट्वेंटी को हिस्ट्री रहेगा। ठीक है, अगर मैं कॉमर्स स्ट्रीम की बात करता हूँ तो दिसंबर थर्ड को इंग्लिश स्कोर रहेगा, सिक्स को मैथमेटिक्स रहेगा, सेवन को फिजिकल एजुकेशन रहेगा, एट को बिजनेस स्टडीज़ रहेगा, थर्टीन को अकाउंटेंसी रहेगा, फिफ्टीन को इकोनॉमिक्स रहेगा और ट्वेंटी फर्स्ट को इन्फॉर्मेटिव ट्रैक रहेगा। तो ये सारे जो हैं इस तरह जो date sheet है वो आपको अवेलेबल करा दी गई है, आप जाके वहाँ पे साइट पे जाके देख सकते हो। आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी काम की रही होगी, हेल्पफुल रही होगी आपके लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर भी करें। ठीक है, थैंक यू सो मच.